Very very good morning to all of you. Welcome to Educourse tutorial. So students, इससे पहले के तीन लेक्चर्स में हमने लाइट के बारे में, लाइट के ड्यूल नेचर के बारे में, उससे रिलेटेड कुछ डेफिनेशंस को स्टडी किया है और साथ में लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन को भी स्टडी किया है। इस लेक्चर में हम स्टडी करेंगे इमेजेस के बारे में और साथ में हम मिरर्स के जो टाइप्स हैं उसको देखेंगे। ओके, सो जब भी हम किसी मिरर के सामने खड़े होते हैं, जो भी हमारे, अ, घरों में आप देख सकते हैं कि एक मिरर होता है, वैसे बेसिकली वो जो मिरर है वो plane मिरर का टाइप होता है। ओके, सो जब भी हम मिरर के सामने खड़े होते हैं तो हम अपना फेस जो है उसमें क्लियरली देख सकते हैं। तो उस कंडीशन में जो हमारे फेस की पिक्चर होती है उस पिक्चर को हम क्या कहते हैं, इमेज कहते हैं। क्लियर है? या कभी-कभी जब हम किसी थिएटर में जाते हैं तो आप देखते हैं कि प्रोजेक्टर से जो है एक बड़ी स्क्रीन पर क्या किया जाता है, एक इमेज को प्रोजेक्ट किया जाता है। तो इस कंडीशन में जो हमें उस पर्दे पर पिक्चर चलती हुई दिख रही है या, अ, बोल सकते हैं कि उस स्क्रीन पर जो दिख रहा है वो क्या है, वो भी एक इमेज है। लेकिन दोनों में अगर बेसिक तरीके से हम देखें तो डिफरेंस होता है। डिफरेंस बेसिकली ये है कि एक इमेज वर्चुअल होती है और एक रियल होती है। तो यहाँ से हमें ये पता चलता है कि जो इमेज है वो दो टाइप्स की हो सकती है, रियल और वर्चुअल। ओके, सो अब हम इन दोनों की प्रॉपर्टीज़ को डिस्कस करेंगे। तो वहीं से हम, अ, स्टार्ट करते हैं जहाँ से हमने जो है बातें करनी शुरू की थी। अगर हम मिरर की बात करते हैं, मिरर मीन्स plane मिरर जो कि सबके घरों में होता है। हम जो है फेस देखने के लिए plane मिरर का यूज़ करते हैं। तो अगर plane मिरर की हम बात करते हैं तो उसमें जो हमें बेसिक प्रॉपर्टी दिखती है, फर्स्ट ऑफ ऑल ये कि जब भी हम उसमें अपना फेस दिखते हैं, जब भी हम उस फ्रंट मिरर के सामने खड़े होते हैं तो उसमें हमारा फेस जो है वो उसकी जो इमेज है वो कैसी होती है, इरेक्ट होती है। इरेक्ट का मतलब सीधी होती है। सेकंड जो प्रॉपर्टी होती है plane मिरर की, इसमें क्या होता है कि हम मिरर से जितने दूर खड़े होते हैं हमारी इमेज भी उतनी ही डिस्टेंस पे बनती है। क्लियर? अब अगर रियल और वर्चुअल इमेज की हम बात करते हैं तो वर्चुअल का मतलब होता है आभासी। ओके, कि हमें ऐसा जो है फील हो रहा है लेकिन वो एग्जैक्टली में है नहीं। ठीक, तो वर्चुअल और वर्चुअल की अगर हम बात करें तो उसकी प्रॉपर्टी ये होती है कि जो हमें रे ऑफ लाइट की हम बात कर रहे हैं, ये वहाँ पर एक्चुअली मीट नहीं करती हैं उस पॉइंट पर, ये अपीयर्स टू मीट होती हैं। ओके, मतलब हमें लगेगा कि वो लाइंस जो हैं उस पर्टिकुलर पॉइंट पे मीट कर रही हैं, लेकिन वो एक्चुअली में मीट नहीं कर रही हैं। तो अगर लाइट एक्चुअली में मीट ना करें, अपीयर्स टू मीट हो, ऐसा लगे हमें कि रे ऑफ लाइट उस पॉइंट पर मीट कर रही हैं, तो वो कैसी इमेज फॉर्म करेंगी? वर्चुअल इमेज फॉर्म करेंगी। क्लियर है? तो एक क्लियर एग्जाम्पल मैं आपको दे चुका हूं कि जो plane मिरर होता है उसमें वर्चुअल इमेज का फॉर्मेशन होता है। <clears throat> सेकंड ये है कि वर्चुअल इमेज जो है उसको किसी भी स्क्रीन पे ऑब्जर्व नहीं किया जा सकता है। क्लियर है? क्योंकि मैंने बताया आपको कि हम मिरर से जितने ज़्यादा डिस्टेंस पे होंगे हमारी इमेज भी मिरर के बिहाइंड उतने ही डिस्टेंस पे बनेगी। तो हम एक तरह से बोल सकते हैं कि जो इमेज है उसको हम स्क्रीन पर नहीं बना सकते, वर्चुअल इमेज कभी भी स्क्रीन पर नहीं बनती है, इसको रिमेंबर रखिएगा। अगर थर्ड प्रॉपर्टी की बात करें तो वो हमें बोलता है formed behind the mirror. Okay, तो ये तो मैं आपको डिस्कस कर ही रहा हूँ कि मिरर से हम जितना दूर, उम, अ, फ्रंट पे, मिरर के फ्रंट से जितना हमारा डिस्टेंस होगा, मतलब जो डिस्टेंस ऑब्जेक्ट का होगा, ओके, उस ऑब्जेक्ट की जो इमेज बनेगी, उस ऑब्जेक्ट की जो पिक्चर होगी, वो भी मिरर से उतने ही डिस्टेंस के मिरर के बिहाइंड बनेगी। क्लियर है? ओके, फोर्थ प्रॉपर्टी जो मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, मिरर में जब हम अपना फेस देखते हैं तो हमें इमेज जो है वो क्या दिखती है, एकदम सीधी दिखती है। तो ऑलवेज इरेक्ट इमेज जो है वो क्या होगी, सीधी होगी, लेकिन वो लिटरली इन्वर्टेड होती है। क्लियर है? इमेज जब भी हम देखते हैं तो लिटरली इन्वर्टेड होती है, मीन्स हमारा लेफ्ट पोर्शन जो है मिरर के राइट पोर्शन, हमारा लेफ्ट पोर्शन मिरर के राइट पोर्शन में अपीयर होता है और राइट पोर्शन जो है मिरर के लेफ्ट पोर्शन में अपीयर होता है। तो ये बेसिक डिफरेंस है। अब हम बात करते हैं रियल इमेज की। तो प्रोजेक्टर अगर बात कर रहे हैं, किसी भी थिएटर में आप गए होंगे तो आपने देखा होगा कि आपकी चेयर्स के ऊपर जो है और हॉल के बैक साइड में एक जो है प्रोजेक्टर लगा होता है, जहां से रेज आती हैं और आपके सामने जो पूरी स्क्रीन रखी है उस पे जो है वो रेज पड़ती हैं और उस स्क्रीन के ऊपर जो है हमें क्लियरली इमेज विजिबल होती है। तो ऐसी कोई भी इमेज जिसको किसी स्क्रीन पर ऑब्जर्व किया जा सके, किसी स्क्रीन पर उसको बनाया जा सके, उसको हम बोलते हैं रियल इमेज। क्लियर? अब रियल इमेज के जो है कुछ प्रॉपर्टी हैं कि जैसे यहाँ पर जो आफ्टर रिफ्लेक्शन जो रे ऑफ लाइट है वो अपीयर्स टू मीट होती है, लेकिन रियल इमेज में आफ्टर रिफ्लेक्शन जो लाइट होगी वो एक्चुअली में मीट करेगी एट उस पॉइंट पे, okay, at a point. Second, इसको हम स्क्रीन पे ऑब्टेन कर सकते हैं। थर्ड पॉइंट ये है कि ये जो है मिरर के फ्रंट पे बनती हैं, जो रियल इमेज है वो फ्रंट पे बनती हैं और virtual image behind the mirror बनती हैं।
फोर्थ है ऑलवेज इन्वर्टेड। इसको याद रखिएगा कि वर्चुअल इमेज ऑलवेज इरेक्ट होती हैं, सीधी होती हैं, और रियल इमेज ऑलवेज इन्वर्टेड होती हैं। क्लियर? तो चलिए टाइप्स ऑफ मिरर की बात करते हैं। तो टाइप्स ऑफ मिरर, हमारे पास थ्री टाइप्स के मिरर होते हैं, plane mirror, concave mirror और कन्वेक्स मिरर। क्लियर? सबसे पहले हम plane mirror की बात करेंगे। तो plane mirror की अगर हम बात करते हैं तो एज्यूम करिए, जैसा आपने घरों में जो है ग्लास देखा होगा जिसमें या मिरर आपने देखा है, तो मिरर कुछ इस टाइप का होता है। अगर हम मान लेते हैं कि ये स्केल है और हम इसको मिरर के ऊपर रखें तो ये क्या करेगा कि मिरर के हर एक पोर्शन को इक्वली टच करेगा। क्लियर? ये मार्कर जो है, अगर इस डस्टर को मैं मिरर मानूं और ये मार्कर एक स्केल हो, जैसा कि स्केल आप सेंटीमीटर स्केल यूज़ करते हैं, तो इसको अगर मैं मार्कर पर रख देता हूं तो ये इस मिरर के हर एक पोर्शन को टच करेगा। क्लियर? तो इस तरह से हम बोल सकते हैं इस टाइप का जो मिरर होगा वो कैसा होगा, plane mirror होगा। कनकेव और कन्वेक्स मिरर की हम बात करते हैं तो ये कनकेव और कन्वेक्स मिरर जो है किसी हॉलो स्फेयर का, हॉलो स्फेयर मीन्स अज्यूम कर लेते हैं कि एक एम्प्टी स्फेयर है, हॉलो स्फेयर मतलब जो अंदर से खाली हो, ओके, ये हॉलो स्फेयर है, इसके पार्ट से अब एज्यूम कर लेते हैं कि हमने जो है इसका इतना पार्ट चूज किया है, ठीक है, इस पार्ट को हमने चूज किया है, तो इस पार्ट से जो मिरर बनेगा वो दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाता है, कनकेव मिरर या कन्वेक्स मिरर। कनकेव मिरर की अगर हम बात करते हैं तो कनकेव मिरर जो है वो उसको आप बोल सकते हो कि जो कनकेव मिरर होगा उसमें जो इसका आउटर पोर्शन है, कनकेव मिरर के लिए जो इनर पोर्शन है उसको हम क्या करते हैं, रिफ्लेक्टिंग रखते हैं, और जो आउटर पोर्शन होता है उसको कोटेड रखा जाता है। तो ये कैसा मिरर बनता है, कनकेव मिरर बनता है। क्लियर? और कन्वेक्स मिरर के लिए हम इसके इनर पार्ट को कोट करते हैं और आउटर जो पोर्शन होता है, ये बाहरी जो पोर्शन होगा ये क्या होगा, रिफ्लेक्टिंग होगा। क्लियर? अब इसके बारे में इसी लेक्चर में हम लोग और फर्दर डिस्कस करेंगे। इससे पहले हम ये जान लें कि जो इमेजेस बनती हैं मिरर पे वो किस टाइप की होती हैं। plane mirror की बात करते हैं, images formed by plane mirror. तो फर्स्ट इमेज जो होगी वो वर्चुअल होगी और इरेक्ट होगी। क्लियर है? जैसा कि हमने वर्चुअल इमेज की प्रॉपर्टी में देखा है। तो जैसे अगर आपको एग्जाम में लिखना हो तो हम वर्चुअल इमेज की जो प्रॉपर्टी है उसको plane mirror में रख सकते हैं। तो इमेज वर्चुअल होगी, इरेक्ट होगी। ओके, सेकेंड, जो डिस्टेंस ऑब्जेक्ट जो है जितने मिरर के फ्रंट से जितना डिस्टेंस पे होगा, अगर आप मुझे ऑब्जेक्ट मानते हैं तो मेरे सामने अगर कोई मिरर रखा है तो मिरर से मेरा डिस्टेंस जितना है, मेरी इमेज भी मिरर के बिहाइंड उतने ही डिस्टेंस पर बनेगी। So distance of the image behind the mirror is equal to the distance of the object in front of the mirror. Clear? Third property, laterally inverted. Laterally inverted का मतलब ये है कि ये एज्यूम कर लेते हैं कि मुझे जो है इस तरह से सेवन बनाना है और मेरे सामने इस तरह से कोई मिरर रखा हुआ है। क्लियर है? तो मिरर में भी आपको सेवन ही अपीयर होगा, लेकिन जो इसकी इमेज है वो आपको कुछ इस तरह से अपीयर होगी। मतलब जो लेफ्ट साइड था अब वो राइट साइड हो जाएगा और राइट साइड जो है वो लेफ्ट साइड हो जाएगा। तो इस टाइप की जो मिरर, इस टाइप की जो इमेज होती है उसको हम लेटरली इन्वर्टेड इमेज कहते हैं। ओके।